हेलो दोस्तों, Gudia Little Garden में आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हो इक्सियोरा प्लांट पर कितने सारे फूल खिले हुए हैं। तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पूरा देखिएगा। आज हम बात करेंगे गुड़हल के पौधे पर ठंड में ज़्यादा से ज़्यादा फूल कैसे लेंगे, इनकी ग्रोथ कंटिन्यू कैसे बने रहेंगे, हर ब्रांच पे कलियाँ कैसे आएंगे। हर ये जो खाद में देने वाले हूँ लिक्विड फर्टिलाइज़र है, वो हर घर पे पाए जाते हैं और वो भी बिल्कुल फ्री। तो आप देख सकते हो ये वाइट कलर के गुड़हल के फ्लावर्स है, कितने प्यारे लग रहे हैं, इतने क्वांटिटी में मेरे यहाँ पे फूल खिलते रहते हैं। कटिंग से लगा हुआ पौधा है, बहुत आसानी से इसकी कटिंग लग जाती है। अगर आपको आसपास से कहीं ये पौधा मिलता है तो आप लगा लें, क्योंकि ये जब से मैं लगाई हूँ छोटी थी, जब से लगी है तब से इनमें कलियाँ बन रही है और कंटिन्यू फूल खिलते रहते हैं बराबर। सिर्फ थोड़ी सी रेस्ट लेते हैं, नहीं तो फिर एनी टाइम फूल खिलते ही रहते हैं। तो ये बहुत ही बेस्ट फ्लावरिंग प्लांट है। मैं तो बोलूँगी आप फटाफट से नर्सरी से लाकर अपने गार्डन में ऐड कर लीजिए, फूलों की कमी महसूस नहीं होती। ये वाइट वाले गुड़हल बहुत ही प्यारे लगते हैं। रोज़ है, ये देसी रोज़ है, इसमें भी फूल खिलते रहते। तो मैं हमेशा घर से जो फर्टिलाइज़र निकलते हैं मेरे, मैं हमेशा हर पौधे पर पानी की जगह पे यही सब यूज करती हूँ। जो नॉर्मल पानी हम डेली देते हैं पौधों को, तो मैं ये सब नहीं देती। नॉर्मल पानी मेरे किचन से जो निकलते हैं वही मैं देती हूँ। और सिर्फ छः सात घंटे की धूप में ही इतने सारे फूल खिलते हैं मेरी बालकोनी गार्डन में। आप देख सकते हो कितनी मोटी हो चुकी है, वो भी बेकार ग्रो बैग में लगे हुए हैं। तो आपके पास भी अगर इस तरह से आप सोच रहे हो जगह नहीं है तो कुछ भी चीज़ बेकार जो बैग होते हैं या फिर बाल्टी उल्टी फूट जाते हैं तो उस पर भी आप पौधे लगा सकते हो। सालों साल पौधे ये चलने वाले हैं। ये बहुत आसानी से इसकी इतनी पतली सी भी अगर आप कटिंग लेकर और मिट्टी में दो इंच दबा दीजिए, कटिंग को हिलाना नहीं है। बहुत जल्दी इनमें जड़ बन जाते हैं एक महीना के अंदर और बहुत ही अच्छी तरीके से जड़ बनेंगे, लग भी जाएंगे। आपके कटिंग नर्सरी से लाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास नहीं है तो आप आसपास कहीं से मांग भी सकते हो। अगर या फिर इतनी मोटी भी लेंगे, पेंसिल इतनी मोटी भी, तो भी कटिंग लग जाती है। सिर्फ पाँच छः इंच की रहनी चाहिए बस, और कोई बात नहीं। ये मेरा कटिंग से लगाया हुआ पौधा है। मिट्टी हमें बहुत ही सॉफ्ट बनानी है, भुरभुरी बनानी है। जैसे कि अगर आप रेत मिलाते हो, बालू, हमारी मिट्टी नॉर्मल जो मिट्टी होती है, और फिर गोबर की खाद मिलाकर आप पौधे को लगा दें, बहुत अच्छी तरह से इनमें ग्रोथ होंगे, स्पीड ग्रोथ होंगे और कलियां ही कलियां, फूल ही फूल आएंगे आपके प्लांट पर। और जो मैं फर्टिलाइज़र देने वाली हूँ वो फर्टिलाइज़र अगर आप हर रोज़ देते हो तो भी बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में फूल आएंगे, क्योंकि मैं कभी भी नहीं फेंकती। मेरे किचन से जितने भी चीज़ निकलते हैं वो चीज़ मैं हमेशा अपने पौधे पर यूज़ करती हूँ। गुड़ाई करने से हमारे जड़ को हवा लगते हैं, तो इसलिए मैं गुड़ाई हमेशा करती रहती हूँ। ये जो देख रहे हो आप, मैं पूजा के लिए जो फूल चढ़ाती हूँ भगवान जी को, वो निकलते हैं तो मैं कभी भी नहीं फेंकती। ये देखिए मिट्टी हटाकर और यहाँ पर थोड़ी सी गड्ढा बना दी और उसके बाद ये जितने भी फूल है उसे मैं मिट्टी से दबा दूँगी। तो इसमें ऐसे बहुत सारे पोषक तत्व तो पाए जाते हैं जो हमारे जड़ को मिलते रहेंगे और ऊपर हमारे फूल, हमें फूल मिलते रहेंगे। तो ये डिकम्पोस्ट हो जाएगा दस पंद्रह दिन में ही, क्योंकि हम ऊपर से जब पानी देंगे तो ये सड़ गल जाएँगे। ये जो आप लिक्विड फर्टिलाइज़र देख रहे हो, ये होममेड फर्टिलाइज़र है, बिल्कुल फ्री के ही है। हर घर पे आलू बॉयल होते हैं, आलू सिझाते हैं हम तो क्या करते हैं, आलू को निकालते हैं और पानी को फेंक देते हैं। तो आप ये वीडियो देखने के बाद कभी भी नहीं फेंकेंगे। इसमें से बहुत सारे विटामिन पाए जाते हैं जो हमारे पौधे के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। पोटासियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, ये सब बहुत सारे ऐसे गुण शक्तिशाली ये फर्टिलाइज़र है। नॉर्मल पानी की जगह आप अपने पौधे पर हर रोज़ दे सकते हो। फूलों वाले पौधे पर, गुड़हल के पौधे को बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो ये फर्टिलाइज़र आप यूज करें, कभी भी मत फेंकिएगा। सीझा हुआ जो आलू है, नॉर्मल जो आलू होते हैं वो हम सिझाते हैं, नमक मत दीजिएगा, याद रखिएगा नमक नहीं देना है। हम नॉर्मल इस तरह से ही सिर्फ सिझाते हैं बिना नमक के, वो वाली हमें यूज करना है। वो पानी जब ठंडा हो जाएगा तब जाकर आपको ये जो खाद है लिक्विड फर्टिलाइज़र आपको पौधे पर यूज करना है। इसमें कुछ पानी उनी नॉर्मल पानी ऐड नहीं करना है। आपके पास जितने भी बॉईल किए हुए जो पानी निकल रहे, आप उसे ठंडा होने के लिए दे, तब जाकर आप अपने पौधे पर यूज़ करें। गर्म पानी बिल्कुल भी मत यूज़ करिएगा दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। और ये खाद आप यूज़ करें अपने पौधे पर हर रोज़ या फिर पाँच दिन पर, तो आपके पौधे पर फूल ही फूल आएंगे। धन्यवाद।